ओके दोस्तों तो पहुच गया है एलो रा वेरूर के नाम से भी कहा जाता है महाराश्च्टर के अउरंडबाद डिस्ट्रिक्ट में यह प्लेस आती है और यहाँ पे बहुत सारे केव जो है वो हमें देखने मिलते है जेश्ट अपने सामने में आपको दिखाना चाहूंगा यह है यहां का एंट्री गेट और यहां पे जो है वो केव है तो दोस्तों पहुच गया है वेरूर के टिकिट काउंटर पे यहां पे आपको मैं बताना चाहूंगा के ओनली कैश पेमेंट लिया जाता है इंडियन सिटिजन्स के लिए 40 रूपीज और फ जो मॉनुमेंट है वो भारतिय पुरातत्व विबाग के अंडर में आता है और इसी वज़े से यहां पे फोटोग्राफी अलाउड नहीं है संडे होने के वज़े से आज यहां पे बहुत सारी भीड है अब देख सकते हो तो चलिए दोस्तों देखते हैं एलोरा केवस दोस्तों हम लोगों ने एंट्री टिकेट ली लिए एंट्री टिकेट यहां पर टोकन लेके हम लोग अभी अंदर चले जा रहा है यहां पर आपको जो टोकन दिया जाता है पर टोकन वेरिफाय वहता है वेरूल के पहली केव विजिट करने के लिए हम लोग पहुच चुके हैं और आप देख सकते हैं यह है मेन इंट्रस बहुत ही अच्छी नकाशी यहाँ पे आपको देखने मिलती है बहुत ही अच्छी कार्विंग पत्थरों के उपर की गई यहाँ हम देख सकते हैं संडे होने के वज़े से बीड थोड़ी जादा है यहाँ पे जैसे हम लोग लेणी के परिसर में एंट्री करते हैं तो हमें 16 नंबर की जो गुफा है वो यहाँ पे दिखाई देती है गव्य प्रांगण में यह गुफा विराज मान है इन गुफाओं के निर्मान के बारे में बात करें तो तक्रीबन छटी से बारवी सदी के बीच राष्ट्रकुच वंशजो दोरा इन गुफाओं का निर्मान किया गया था तो चलिए दोस्तो देखते हैं वेरूल की लेनी के लाष्मंदिर के नाम से भी इस लेनी को संबोधा जाता है तो अटम मुद्दा जी के युक से यह लेनी को यहाँ पे है इसी लिए इसे बाउदर लेनी भी कहा जाता है चलिए दोस्तो देखते हैं वेरूल की फेमस लेनी भी दोस्तो अगर आप मुंबई या पूने से आ रहे हैं तो अवरंगाबाद यह शहर यह जिला रोड और रेल मांग से जोड़ा गया है मुंबई से तक्रिबन 240 किलोमेटर और पूना से 230 किलोमेटर दूरी पर अवरंगाबाद स्थीत है अवरंगाबाद रेल्वे स्टेशन से तक्रिबन 30 किलोमेटर दूरी पर वेरूल गाव है और वेरूल गाव में ही यह फेमस लेनी हम देख सकते हैं दोस्तो रेल्वे स्टेशन से वेरू लाने के लिए पपलिक और प्राइवेट दोनों ट्रांस्पोर्ट यहां पे अवेलेबल है साल 1983 में युनेस्ट को ने इन लेनियों को वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा दिया और दोस्तो इसी वज़े से हर साल लाखो विदेशी परियाटक यहां विजिट करते हमें दिखाई देते हैं दोस्तो कुछ ऐसी चीज़े है जो वेरूर केवस को बाकी केवस से अलग दिखाती है अब जिस मंदिर में हम जा रहे है वह है कैलाश मंदिर एक शिला को काट कर उस गुफा में इस मंदिर का निर्मान किया गया था इलोरा की विशेष्टा यह भी है कि तक्रीबन सो से भी ज़्यादा गुफा है यहां पर है अब इस की नोट पर जो मॉनुमेंट्स आपको दिख रहा है दोस्तों उस से मॉनुमेंट्स आपको यहां पर दिखेगा जिस्ट में आपके नॉलेज के लिए यह फोटो और यह बीस रुपे की नोट यहां पर मैच करके दिखाता हूं के लेश मेंदिर के सामने अगर आप देखोगे तो यह चोटा सा मॉनुमेंट्स है जहां से आपको यह स्तूप बहुत क्लियरली दिखाई देगा और यही स्तूप का फोटो जो है आज के छपाए गए 20 रुपीज के नोट पर आपको दिखाई देगा कि अलोरा में तकरीबन सव गुफाये हैं मगर उन में से सिर्फ 34 गुफाये ऐसी है जहां पर लोगों को विजिट करने की अनुमती दी जाती है एलोरा केव्स इसलिए भी ज़्यादा माइने रखती है कि इन केव्स में सिर्फ बौद ही नहीं तो हिंदू और जैन धर्मों के बहुत सारे मंदिर हमें दिखाई देते हैं बड़ा की बड़ा टो हिंदू बड़ा देते हैं एलोरा की 34 गुफाओं में से गुफा नमबर एक से गुफा नमबर बारा जो है वो बौद धर्मियों के मंदिर है 13 से 29 कुल 17 गुफाए हिंदू के मंदिर है और 30 से 34 जो है वो जैन मंदिर है मुख्यों मंदिर के प्रवेशद्वार से बाहर निकल के लेफ्ट हैंड साइड में एक छोटा सा रास्ता है जिससे हम लोग मंदिर की पिछली तरफ आते हैं और पिछली तरफ हमें कुछ मंदिर यहां पे दिखाई देती है मंदिरों के शिल्फ अभी भी बहुत अच्छे कंडिशन में है अब देख सकते हो यह शिल्फ इतने प्राचिन होने के बाउजूत भी इनकी नकाशी और रंग अभी भी इंटैक्ट है दोस्तों वैसे तो एलोरा की 34 गुफाय देखने के लिए कम से कब दो से तीन दिन का वक्त लगता है हर एक चीज इस वीडियो में डालना मुंकिन नहीं था इसलिए दोस्तों एक रिक्वेस्ट करूंगा के अगर आप आउरंगबाद में आते हैं तो इस जगा को जरूर भेट दे दोस्तों यहाँ पर एलोरा की विजिट हमारी कम्प्लिट हो रही है दोस्तों इस वीडियो बनाने में हमें कम से कम 2 से 4 से 8 से 10-10 दिन भी लगते हैं अगर यह आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए बने रही है मेरे यह राइडर अविनाश के साथ जय हिंद जय भारत